नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है एक और नई वीडियो में। साथियों, कल हमने आपको दिखाया था कि ज़मीन की जो तैयारी की जाती है गोभी की पौध की नर्सरी लगाने के लिए, वो सबसे पहले देखिए ज़मीन के अंदर रूटावेटर हमने लगा दिया है। रूटावेटर से होता क्या है, जो मिट्टी होती है बिल्कुल बारीक हो जाती है, नीचे वाली मिट्टी है वो ऊपर आ जाती है, ऊपर वाली मिट्टी है वो नीचे आ जाती है। तो मिट्टी की अदला बदली हो जाती है, तो उसमें जो पोषक तत्व होते हैं वो समान बने रहते हैं ज़मीन के अंदर। तो देखिए इस प्रकार से ज़मीन को हमने तैयार कर दिया है गोभी की जो नर्सरी तैयार करने के लिए। और साथ में जो पानी के लिए जो नाली बनाई गई है, ये वाली बनाई गई, ये भी मशीन द्वारा बनाई गई है। ये देखिए, क्योंकि आजकल मॉडर्न ज़माना है ना और आधुनिकता का युग है, तो मशीनें ऐसी ऐसी आ गई है, जैसे रूटावेटर आ गया है। ये पहले हाथ से कस्सी से लगानी पड़ती थी, कस्सी देख सकते हैं, ये वाली कस्सी है, ये वाली कस्सी से हाथ के द्वारा लगानी पड़ती थी और टेढ़ी मेढ़ी भी हो जाती, लेकिन मशीनें आजकल इतनी आ गई है, बिल्कुल सीधी नाली निकल गई है। ये पानी को लाने के लिए है। और अभी इसमें ना बेड बनाए जाएंगे, वो भी आपको अगले पार्ट में दिखाएंगे, तीसरे पार्ट में। आज ये वीडियो का पार्ट नंबर टू है। पार्ट वन में आपको ज़मीन तैयार कैसी करते हैं वो बताया गया था, और अभी पार्ट टू में इसको समतल करके ये नाली निकाल दी गई है। और जो बीज होता है ना गोभी का, गोभी का जो बीज होता है वो तो महंगा होता है। एक एक बीज जो होता है वो जर्मिनेट करना बहुत ही आवश्यक होता है, क्योंकि टेम्परेचर जो है ना वो भी हाई है। टेम्परेचर सैंतालीस, अड़तालीस, पचास के पार भी पहुंच गया है। तो टेम्परेचर को ध्यान में रखते हुए इस हिसाब से आगे पीछे हम गोभी की नर्सरी है वो तैयार करेंगे। और कुछ दिन में बारिश भी हो जाएगी तो मौसम में परिवर्तन भी हो जाएगा, तो और भी ज़्यादा बेहतर रहेगा। और बात रहती है नर्सरी तैयार करने से पहले खाद का जुगाड़ करना पड़ता है। खाद होती है देसी गोबर वाली, जिसमें घर का कूड़ा करकट भी मिला होता है, जो चूल्हे की राख होती है, गोबर के कंडों की जो राख होती है, हारे की जो राख होती है, हमारे घर में दूध रखते हैं, पानी गर्म करते हैं, पशुओं के लिए जो चाट होता है वो उसको तैयार करते हैं, पकाते हैं, तो उसकी जो राख होती है ना, वो राख भी इसके अंदर मिली होती है। साथ में पशुओं का जो गोबर होता है, मूत्र होता है, वो भी इसके अंदर मिला होता है। और जो खत्ती होती है ना गांव में, जहाँ पर गोबर डालते, कूड़ा करकट डालते हैं, वहाँ से ली गई है। और साथ में इसमें रूटावेटर लगाया गया है, ट्रैक्टर के साथ जोड़कर इसमें ढेर में रूटावेटर लगाया गया है, जिससे बहुत ही ज़्यादा बारीक लग रही है।
ये बारीक करनी पड़ती है। अब इसको ऐसे नहीं डाला जाएगा, बीज के ऊपर इसको झाड़ने से झाड़ने से झाड़ करके बिल्कुल बारीक इसकी छनाई करके फिर बीज के ऊपर डाला जाएगा। वो आपको अगली जो वीडियो आएगी ना, नेक्स्ट वीडियो, उसमें दिखाया जाए कैसे खाद डाला जाता है। तो सबसे पहले खाद को बिल्कुल बारीक किया जाता है। एक ढेर वहाँ पर लगा रखा हमने, ये वाला, और एक ये है, ठीक है। तो इसमें सारी में बारी बारी करके आगे पीछे की हम गोभी की नर्सरी तैयार करने वाले हैं। तो ये वीडियो का पार्ट नंबर टू है। पार्ट नंबर थ्री आगे आपको मिल, देखने को मिलेगा। ऐसे ऐसे आपको समय समय पर गोभी की पौध कैसे तैयार करते हैं वो दिखाते रहेंगे। तो वीडियो के साथ बने रहिए, हमारे साथ बने रहिए। तो सभी किसान साथियों का जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।